जमियत उल्मा मध्यप्रदेश के प्रास सचेव हाजी मोहम्मद इम्रान हारून ने कहा कि जमियत उल्मा मध्यप्रदेश की टीम लगातार कई वर्षों से जमियत उल्मा मध्यप्रदेश के अध्यक्ष हाजी मोहम्मद हारून साहब के मार्ग दर्शन में वक्फ संपत्तियो मगबरों की सुरक्षा संरक्षन के लिए मुहिम चलाती आई है जमियता की मुहिम पर शहर के और प्रदेश के कई कबरस्तानों में सुरक्षा एवं संरक्षन के कार्यव हुए और कई जगा जारी है आज जमियता की टीम हाजी मोहम्मद इमरान हरून हाफिजी स्माइल बैग, मौलाना हनीफ मुफ्ती अथन अद्वी, हाफिज साजिद एहमद, मुहम्मद अकबर, मुफ्ती मुहम्मद राफे आदी टीम ने मगबरा शाजहां बेगम पर पोहच कर मगबरे को वेवस्थित करने की मान की इस मौके पर हाजी इमरान ने सभी जिम्मेदारों से मगबरा शाजहां बेगम को दुरस्त करने की मान की जो अंदेखी के चलते तेजी के साथ हसामाजिक तत्वों नशेडियों का अड़ा बना हुआ है मगबरा शाजहां बेगम पूरी तरहां अंधेरे में दूबा हुआ है बाउंडरी वाल सुरक्षा के दरवाजे पूरी तरहां तूट चके हैं जिसकी और किसी भी विभाग का कोई ध्यान नहीं जन प्रतिनिदी वक्फ बोर्ड और काफ शाही और इनके वारे सब आंख मूंदे हुए है मगबरे की सुरक्षा और संरक्षन की और कोई ध्यान नहीं जबकि जमियत की टीम वर्षों से मगबरे के संरक्षन की मांग करती आ रही है और टीम खुद भी मगबरे के संरक्षन के लिए प्रयास करती आ रही है वहीं हाफिस इसमाइल ने अंतिम यात्रा के बड़ी परेशानियों का सामना मुस्लिम समाज को करना पड़ता है जिसकी और वक्फ बोर्ड और कब्रस्तानों की सुरक्षा समितियां ध्यान नहीं दे पा रही जिसकी और कई बार ध्यान आकर्शित. करवाया जा चुका है हाजी मोहम्मद इम्रान ने कहा कि भोपाल के बानियों के मगबरों के हालात भी किसी से चुपे नहीं हैं गंदगी अंधरों और खस्ता हाली की वजह से नशेडियों के अड़ों में नजर आते हैं मगबरे जिसकी सुरक्षा की मांध कई बार की जा चु उसे सुरक्षा नहीं मिल पाई भी है बड़ा खस्ता हाल है आप लोगों ने देखा इसको कि यहां की दीवारे टूटी हुई हैं यहां की कंगूरे टूटे हुए हैं और बेगम के जो वहां चार दीवारी जमतुर्मा ने अपने पेसों से बनाई थी वो दीवार भी टूटी हुई है इसकी तरीके से हैं बुरे हालात हैं यहां पर जो है अगर इसके तहाफुज नहीं किया गया तो यह कुछ दिनके बाद में खतल हो जाएगी एक नराफ शाजा अबेगम के बारे मताब सबी जानते हैं कि बहुत बड़ी यहां की शक्षित रही है भुपाल का नाम पूरी दुनिया के अंदर आ इसके जिम्मदार है शाही-उकाद भी जिम्मदार है वकबोड भी जिम्मदार है उस सब को विल्ग इसके तहफ़स करना चाहिए और इस जितने भी शेयर के अंदर शुपकर तहफ़स करना चाहिए जो भी हमारा जो विरासते छोड़ की गए हमारे बुजग उनको बचाना चाहिए ताकि आने वाली नसले उनको चान सकें पैचान सकें उनको समझ सकें कि उन लोगों ने कितने बड़ा बड़ा काम की हैं हमारी मुहीम आज से शुरू ही है कवरत्तान बचाओ कवरत्तान सफाई अब्यान हमने शुरू किया है आज हम नवाब शाजाँ बेगम के मगबरे पर पहुचे हैं यह हमने साफ सफाई के नजम देखा पूरी तरह खसका हाल हो रहा है हमारे जरीए पिछली बार जब हमने सफाई अब्यान चलाया था तो यहां बहुत काम किये गए थे यहां रंग रोगन किया गया था बोड लगाए गए थे पत्तल लगवाए गए थे यहां जिम्मेदारों के ना होने की वज़ा से पूरे हालाग बत से बत्तर हो गए अब हमने फिर से यह तहरीख शुरू की है हमारे जरीए जितने काम हो सकते हैं जम्यत ओल्मा करेगी इंशालला और हम यहां के जम्मेदारों से वगबोड हो चाये घंद प्रतीनी भी हो खाफ़ शाही हो या जो भी जम्मेदार हो उनसे हम माम करते हैं कि यहां सक्त जरूवत है लाइटों की यहां की विवस्ता ठीक की जाए ताकि आने वाले लोग जिसने बोपाल को बनाया है बसाया इ स्यासी लोगों को कुछ ग्यापन छेतरी विदाग और नगर में का मिया वगबोड दे कि ग्यापन हमने कई बार दी हैं सेक्ड़ों बार दे चुके हैं अभी तक कोई तवज्जों नहीं दी गई हमारा शिक्वा यह है कि तन्जी में सब जागरूग है अपनी अपनी तरफ किया जम्यत उल्माने भी किया अब हम लोगों की उम्मिदें हैं कि जन्परती करें या वगबोड करें या उकाफ़ शाही करें पर उन्होंने पूरी तरह आखें मुंद रखी है इस तरफ कोई तवज्जह नहीं दी जारी। इतनी बड़ी बड़ी चीजें हमारी शिकायत ने हैं शिक में कैसे दूर होंगे चंग महीनों में अगर चुनाव कोई और जीच जाता है तो हाला फिर वजल जाएंगे फिर से वो चीज होगी हमारी ये मांगे कि ऐसे प्राफदान होना चाहिए कि चाहे उसमें जिम्मेदार ह कर दो कि प्राचिन जो प्राचिन जो अपनी बात रखेंगे और अपनी बात रखने की नहीं है अज इकटे हुएं और हमने अपनी बात